गाइज अक्सर आपने कई मूवीज में एक्टर को बम डिफ्यूज करते हुए देखा होगा और इन मूवीज में बम डिफ्यूज करते समय वायर कट करते हुए दिखाया जाता है लेकिन असल में जब BDS यानि बम डिफ्यूज स्क्वेड को बम डिफ्यूज करना होता है तो सबसे पहले सस्पेक्टिव चीज के चारों और अपना कमांड एरिया बनाकर उस तक पहुँचने का एक सुरिक्सित रास्ता ढूंडते हैं इसके बाद सस्पेक्टिव चीज में एक्स्प्लोजिव है और नहीं इसका A9 डोक्स से कनफर्म किया जाता है कनफर्म होने के बाद टीम का एक मेंबर 40 केजी का बंब सुट पहन कर उसके पास एक्सरे एक्स्प्लोजिव है उसको पता किया जाता है फिर रिमोटली ओपरेटिड विकल के जरिए इसको उठाकर कंटेंडमेंट चेमबर में डाल दिया जाता है यहां इसका विश्पोर्ट करके उस बंब को नस्ट किया जाता है